नमस्कार जी, Manual for Happy Family Life के वीडियो नमबर 10 में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मैं मुकेस सिंग मोडिवेशनल स्पीकर, आज आप लोगों को बताने वाला हूँ ऐसी दस्मी टेक्निक जो आपकी फैमिली लाइफ को बहुत ज़्यादा शांदाद कर देगी जी हाँ, आपकी फैमिली लाइफ को बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर देगी ऐसी टेक्निक नमबर 10 मैं आज आप लोगों को बताने के लिए हूँ दोस्तों दस्मी टेक्निक है, Develop Understanding जी हाँ, एक दूसरे के पर तेंडेस्टेंडिंग को डेवलब कीजिए Understanding बढ़ाईए, समझ बढ़ाईए, एक दूसरे को समझने की कोशिश कीजिए दोस्तों कई बार क्या होता है, हम लोगों के बारे में अनुमान लगाने लगते हैं हम प्रीजज करने लगते हैं, हम उसे डिसकस नहीं करते हम Understanding के लिए कुछ नहीं करते हैं, हम सिफ प्रीजज करते हैं, हम पूर अनुमान लगाते हैं और ये पूर अनुमान ज़्यादा तर लोग गलत लगाते हैं जब आप गलत अनुमान लगाएंगे किसी के परते, तो जैसा आप उसके परते सोचोगे जैसा आप उसके परते अनुमान लगाओगे, वैसी ही feelings आपकी हो जाएंगे आप जैसा सोचते हो न किसी के बारे में, उसी तरीके की आपकी vibrations, उसी तरीके की आपकी feelings उस व्यक्ति के तरफ चाती है आप किसी के बारे में गलत सोचते हो तो आपकी गलत vibrations, गलत feelings उसकी तरफ चारे है आप किसी के बारे में अच्छा सोचते हो तो अच्छी vibrations, अच्छी feelings आपकी उनकी तरफ चारती है और जैसी feelings, जैसी vibrations move करती हैं उनकी तरफ उसी तरीके की vibrations और feelings उनके मन में आपके पते पैदा होती है तो ये बहुत important है कि आप एक दूसरे के साथ में understanding बिठाएं matching बिठाएं देखे जब एक बात पता चल ही चुकी है कि हम सब लोगों को साथ साथ रहना है तो फिर क्यों हम 36 का आंकडा बना के घुमें क्यों हम एक दूसरे के साथ understanding नहीं बिठाएं कहीं पर थोड़ा सा जुकने की आवश्यक्ता हो तो जुक जाएं match करें चीजों को चीजों को adjust करने की कोशिश करें चीजों को खतम करने की कोशिश न करें यदि हम एक दूसरे के साथ understanding बिठाने की कोशिश करेंगे तो understanding बैठेगे दो कदम आपको भी पीछे हटना पड़ेगा तो दो कदम दूसरे को भी पीछे हटना पड़ेगा लेकिन मैं तो हमेशा दोस्तों कहता हूँ आप पीछे हट जाएगे आपको आवश्यक्ता पड़ेगे understanding बिठाने के लिए सौरी बोलने की आप बोल दीजिए आलवेज इस बात का ध्यान रखिए understanding बिठाने की पहल आपको करने आपको आप पेरेंट्स है तो आपको understanding बिठानी है बच्चे है तो understanding बिठानी है वाइफ है तो understanding बिठाईए husband है तो understanding बिठाईए एक दूसरे के साथ में understanding बिठाईए जब तक आप एक दूसरे के साथ understanding नहीं बिठाओगे आपके understanding match नहीं होगी family में कभी भी unity नहीं हो सकती family में कभी भी एक दूसरे के पते respect नहीं हो सकता एक दूसरे के परते coordination नहीं हो सकता तो एक दूसरे के साथ में जब आप understanding बिठाओगे जब आप अपनी understanding को match करोगे तब जाके आपके relations बनेंगे तब जाके एक दूसरे के परते सम्मान बढ़ेगा एक दूसरे के परते प्यार बढ़ेगा तो क्या करना है आपको understanding match करनी है थोड़ा बहुत उपर नीचे भी हो रहा है तो भी इसको समझते हुए कि मुझे match करनी है मुझे understanding बिठानी है मेरी family के लिए understanding बिठाना important है यति उस सामने वाला व्यक्ति बोल रहा है 6 है और आप बोल रहे हो 9 है तो एक चीज सोचनी है कि यदि मैं उसकी जगह पर हूँगा तो मुझे क्या दिखाई देगा उसकी जगह पर अपने आपको एक बार रखके देखिए तो सही और यदि आप अपने आपको उसकी जगह पर रखके देखोगे तो आपको भी 9 ही दिखाई देगा एक्चुली कुछ नहीं है, situation है, समझ है, उनकी परिस्तिती है, उनकी side है, उनका देखने का नजरिया है, वो अपने नजरिये से देख रहे हैं, उनको 6 दिख रहे हैं, आप अपने नजरिये से देख रहे हैं, नो दिख रहे हैं, अरे भाई एक बार दूसरे के नजरिये से त standing बिठाई है एक बार उनके angle से चीजों को देखने की कोशिश कीजे कई बार बच्चे हैं parents लिए बात बुरी मान जाते हैं मैं बच्चों को बोलता हूँ बेटा एक बार parents के angle से तो समझने की कोशिश कीजे या एक बार parents भी है वो बच्चों की बातों को नहीं समझने की कोशिश करते मैं बोलता हूँ एक बार आप बच्चों के एंगल से तो सोचने की कोशिश कीजिए एक बार आप एक दूसरे के एंगल से देखने की कोशिश तो कीजिए जैसे ही आप इस मोड पर आ जाएंगे कि आप सामने वाले एंगल के हिसाब से देखना चालू करते हैं अंडरस्टेंडिंग मैच होना स्टार्ट हो जाएगी और जैसे ही अंडरस्टेंडिंग मैच होना स्टार्ट होगी पाप्लिम सॉल्व हो जाएगी आप इसका मन मुटाफ खतम हो जाएगा लड़ाई जगडे खतम हो जाएंगे एक दूसरे को आप सम्मान देने लगोगे एक दूसरे को आप पूछने लगोगे एक दूसरे की बातों को आप तबज्यों देने लगोगे आप इज़त देने लगोगे तो हमेशा इस बात का ध्यान रखिए आपको understanding बिठानी है और understanding बिठाने का सबसे बड़ी है तरीका है जो व्यक्ति सामने वाला बोल रहा है एक बार उसके एंगल से चीज़ों को देख लीजिए आपकी understanding बैठ चाहिए तो दोस्तों ये थी हमारी दसवी technique जिस technique को ये आपने follow किया तो कमाल की आपकी family life होने वाली तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक share कीजेगा जिससे के लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ understanding बिठाए फैमिली में happiness बने चैनल पर पहली बारा हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा जिससे के आने वाले और भी वीडि आप लोगों को मिल सकें अब मुलाकात होगी आप लोगों से हमारे आखरी वीडियो में हमारे manual for happy family life के आखरी वीडियो में 11 वीडियो में तब तक के लिए सभी को नमश्कार